भाइयों और बहनों, हम कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में भी आतंक के अड्डों पर पता लगा देंगे, पाकिस्तान से पैसा लेने वाले को जेल में डालेंगे। वहीं कांग्रेस और उसके साथी कह रहे हैं कि पाकिस्तान की भाषा बोलने वालों से आतंकवाद खत्म करने पर बात की जाएगी। आप मुझे बताइए, जो पाकिस्तान का सुर अलापते हैं, पाकिस्तान से पैसा लेते हैं, उन पर कोई भरोसा कर सकता है क्या? भाइयों और बहनों, दरअसल ये लोग खुद डरे हुए हैं, अविश्वास से घिरे हुए हैं और इसलिए देश को डरा रहे हैं। महामिलावटी नेता डर फैला रहे हैं कि अगर इस बार फिर से modi आ गया तो देश में चुनाव ही खत्म हो जाएगा। मिलावटी नेता ये डर भी फैला रहे हैं कि अगर modi फिर से सत्ता में आ गया तो संवैधानिक संस्थाएं खत्म हो जाएगी। महामिलावटी नेता डर फैला रहे हैं कि modi आरक्षण खत्म कर देगा, जबकि आपका ये चौकीदार बाबा साहब आंबेडकर की आरक्षण की व्यवस्था को मजबूत करने के लिए पूरी ताकत लगा रहा है। गरीब की संतान को दस प्रतिशत आरक्षण का जो प्रावधान किया गया है, वो बिना किसी का नुकसान किए, बिना किसी को छल किए, बिना किसी का हथिया करके किया नहीं गया है। हमने ईमानदारी से समाज में सद्भावना बनी रहे, कोई तनाव पैदा न हो, और हमने रास्ता खोज लिया है। साथियों, इनका डर, इनकी हार, ये इनकी हताशा का सबूत है। इनका डर, इनकी छटपटाहट अस्तित्व बचाने के लिए है। उन्हें डर तो किसी और बात पर का है, लेकिन बताते कुछ और है। साथियों, modi जब फिर आएगा तो इनकी भ्रष्टाचार की दुकानें पूरी तरह बंद हो जाएगी।
इनके वंशवादी राजनीति के दिन लद जाएंगे। रक्षा सौदों की इनकी दलाली बंद हो जाएगी। गरीबों के नाम इनकी ठगी बंद हो जाएगी। जाति धर्म की इनकी राजनीति बंद हो जाएगी। इन जमानती नेताओं की सीना जोरी भी बंद हो जाएगी। टुकड़े टुकड़े गैंग ही टुकड़े टुकड़े होकर के बिखर जाएगी।